वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की फते साधी चल्दी होई विचारम सार तीमा पाग है दसमेश रचनाच पखांडवादा खंडन कलगी तरपाशा गुरु गोबन सिंग महाराज पंथ के वाली अमर्त के दाते जित्थे तेग देता निसन उत्थे सत्गुरा ने कलम दी शक्ती नाडवी एस संसार नो ग्यान में प्रकाश बक्षिश कीता क्योंके जित्थे एक पासे जाबर ते जालम अपनी ताज दी अपने राज दी शक्ती नाड़ लोकां ते जल्म कर देसन दूजे पासे केवल पे एक तार ये लोक पखांडवादी लोक भी आम समाज नो जेड़ा उदाशोशन भी कर देसन और पखांड में कर्म दे नाड़ गुम्रा भी कर रहे सन इसलिए जमें असी साधी रुजानना दा नितने वेच असी सवयाँ वेच सत्कुरा देप देशनों पड़ देयां कि को बतान को पूजत है पस को मिरतान को पूजनतायो कूर क्रिया और जो सब ही जग सिरी पगवान को पेदना पायो सत्कुरा ने क्या कि संसार वेच परमा वेच उड़ जा होया समाज कोई बतानों पूजदा है कोई मुयानों पूजदा है असल वेचे चूठी किरिया वेच और जा होया सुमाज है जेडा अकाल पुर्खदे पेदनों नहीं जान सकता है इस तरान दे ब्यांत फर्मान हन दसम पाशा महाराजी दी बानी दे वेच जाग आपन आपन और जाना पार ब्रम काहूना पशाना एक मडियन कबरन वैजाही दोहन मैं प्रमेशर ना है सत्गुरुकंदे के दुनिया परमादे वेच और जी होई है कोई मडिया वेच पूजा करन जा रहा है तो कोई मुर्द्यान पूज रहा है कोई कबरादी मानता दे रहा है असल वेच इफोकट कर्म जिड़ा इदे वेच संसार उड़ जा होया ग्यान तो विहूना है तो फोकट कर्म कांडा मेच उड़ जा ही अपनी जीवन ब्रबाद कर लेना है क्योंकि किसे भी समाज दे वेच जदों केवल बारी रूप वेच अडंबरवादी लोग पकांडमई लोग अपने पेखनार कबजा करनी कोशिश कर दे हन तो असल वेच समाज बहुत बड़े पद्र दे उत्ते शोशत होंदा है ओदी मानसक आर्थक बहुदक बरबादी होंदी है और कलगी तरपाश्या विश्व दे रहबर समू मानवता नू जागरत कर दे हन इसे तरह ही अकाल उसस दे वेच सत्कुराँ दा एक कवेत है जी दे वेच सत्कुराँ ने ये समाज वेच जो वापर रहा है क्योंकि कुछ लोग समझ दे सन के मलीनता दे नाल जीड़े लोग स्वाश पोजन ते आके गंदगी जा पैड़ा पोजन कर दे है इना नुराब मिल दे कोजने ए मानले के जीड़े केवल शरीराँ दे उते स्वाव मलके बपूती मलके ही तुर दे हन एकाल मू मिल पें दे हन जा कोई मडिया मसाना दे विचे रातां कट दे हन ता इना नुराब मिल दे है इस परती सब्गुराँ दा कवित है खूक मलहारी गाज गदहा बेपूत तारी गिदुआ मसान बास करे हो ही करता है को गुमाटबासी लगे डोलत अदासी मिर्ग तरवर सदीव मौन सदे ही मरता है बिंद के सदैया ताहे हीज को बड़या देत बंदर सदीव पाएं नंगे ही फिरता है अंगना अदीन काम करोद में परवीन एक ग्यान के बहीन छीन कैसे के तरता है एक ओफ फलास्वी है सद्गुना दे इस कबेत दे विच के पाई जे मलीन ते गंदे रैन दे नाल ते गंदगी खान दे नाल रभ मिलदा होए ता खूख केंदे सूरनू केंदे फिर सूरनू काल दी प्राप्ती होएगी जे कर केवल पिंडे दे उत्ते श्रीर दे उत्ते सवा ते मिट्टी ते बबूती मानना रब मिलदा होगे ते गाज केंदे हाथी नू हाथी ते गदा इननू जिनना मर्जी पवितर करलो ए लेटे लंदे ने रेता दे वेच राख दे वेच पर जे सत्गुरु केंद के केवल मसाना वेच रातां कट्टना रब मिलदा होगे त ते हैं गिदुआ केंदे बिजूनू केंदे बिजूता फिर मसाना देवेची रहेंगा फिर ता ओद कारी या रबनू प्राप्ती दा इसे तरह जेकर मठां देवेच वास करना रब मिलदा होए तक कुगू मटबासे कुगू केंदे उल्लूनू केंदे उल्लूता अयाड मिलदा है लग डोलत उदासी मिर्ग जेकर उदास रह n दे नार रब मिलदा होए तो जेड़ा हेरनं । ने लेट अर्वे की आज जयन्दा जन्दा जिड़ा मेर्ग् tny कि गर्वल चोपढ़न दे उल्लून। हुए जिमें पहले जामेट सत्गुरा ने फर्माया के चुप चुप न होवे जे लाए रहा ले वतार तब सत्गुरु के अंदे तरवर सदीव मोन साथ दे ही मरता है जिनने रुखने तरवर ने एक बड़ी लंबी उमर पोग दे है पर एक चुप चाप ही एस तर्थीतों र कोज लो केंदे कैसीं कुदर्ती वरतारे कामनों वस्विच कर ले है सत्गुरु केंदे जे तुसी बिंद सादन हुई पको के पगद कबीर जीदा वी एस प्रती शब्द है बिंद राख जो तरिया पाई खुसरे क्यों ना परमगत पाई एक स्रीगुरु ग्रांसाइब ज दर्ज है के जे कर एक कामनों वस्विच कीतिया रब मिड़दा होए ता फिर ता खुसरे नूं परमगती मिलनी चाही दी है कलगी तर पाशा केंदे बिंद के सदयाता है हीज को बड़ए देता हीज केंदे हीजडे नूं खुसरे नूं सत्गुरु केंदे जे कर एस कुदर शक्ति बरतारे नूं रोक के कोई कहे के मैं शक्तिवान हो गया या रब मेरों प्राप्ति होगी ता फिर एजड़ा हीजडे मूं मानता मिलेगी बंदर सदीव पाएं नंगे ही फिरता हैं कोज लोग केंदे के नंगे पैरी प्रमन कीतियां अकाल प्रुखती प्राप्ति ये ता बहुती जागरत जीव है ता ए फिर बंदर नू प्राप्ति होएगी क्यूंके ये बहुत सचेत जानवर है ता ए ता नंगे पैरी सारा दन कुम दा फिर प्राप्ति दा हकदारते बंदर ने सारे पर अंत सत्थ गूरु जी एक तत ग्यान दन देने अंगना अदीन क काम क्रोध में प्रभीन, एक ग्यान के वहीन छीन कैसे के तरत हैं, के कुज लोक जड़े पंच मकाराम तर्म समझ देने, जड़े अंगना इस्त्रीदे दीन ने, काम विच गसे होयेने, काम क्रोध में प्रभीन पर दरसल जिंदगी दा तत ग्यान ए है, कि एक ग्यान के वहीं असल विच जद तक अकाल प्रुखदी बंदगी दा ग्यान नहीं है सिम्रंदा ग्यान नहीं उदी शक्ती दा ग्यान नहीं है असल विच सारी कमजोर ने शीनकंदे ने कमजोर ने असल वेचे सारी कमजोर ने और एक कमजोरी दा सदका केवल बारी पेखनू मानता दे बठे ने जी दे वेच सचाही कोई नी क्योंके एस पखंड करम दे वेच जेड़ा एस समाज जेड़ा उलजया होया और एदे नाल एदे वेच पठकदा है इसे त्रादा सतकुरांदा एक शब्द है पूत बानचारी छेट शवना सब दुद्धा तारी पाहन के अहारी सो पचंग जानीत है केंदे हेपाई दुनिया दे लोग को जे कर तुसी समझ दे हो के अजाड़ा दे वेच रब मिलदा है ते जीन तुसी पूत प्रेत मान दे हो उनों जाड़ाची मान दे हो फिर ता हक्कदार हो होनगे जे तुसी केंदे वरे आननी खांदा के वल दुद्धा तारी है ता जिनने भी शोटे बच्चे ने शेत शवना ने ए सारे ही दुद्धा तारी ने पर जे कोई कवे के मैं आनत यागता मैं पाउन हारी है ते पाउ विच्च जिन्दगी दा जिड़ा तत ग्यान है एक एस केवल बारी पेखतारियां तों पखांड कर्मियां तों बचना पहो बचो और एस विशवनु जागरत कर दिया है कि जड़ा तर्म हुंदा है तर्म हमें इसा कमाईदा है क्योंकि सत्गुरा ने ता मिशन दिता आप अपना तर्म चलामन संत अबार्न दुष्ट सवन को मूल उपार्न के ए जड़ा सच्चा तर्म संसार दे उप्ते हुवे ते सच्चे तर्म दा संदेश दिन्द्या सत्गुरा ने फर्माया प्राणी पर्म पुर्ख पगला को ए रामकली पाशे दस्मी रागबाद बानी च सत्गुरु केंदे के जीवन दा तत ग्यान ए है हे दुनिया दे लोग को ओस पर्म पुर्ख प्रमातमा दे चर्ना ना लगो संग्रा करो सदा सिम्रन को सदा ओदे सिम्रन दा काठ करो पर्म पाप ताजपा को जिड़े तो अड़े महापाप ने जिड़े तुसी पखांड क करी जान देने इना तो शटकारा पाओ ते ओस पर्म पुर्ख दा सिम्रन करो जदु तुसी सिम्रन करोंगे ब्यास करोंगे गुरूदी बानी नाले डिडूँगे ओस प्रबुदी रजाच रेना सिखोंगे ग्यानमा ही होंगे ता ए जिन्हावी पे इक्तारियां दा जिड़ा ग्यान है एक बहुत बटी शक्ती है और उस प्रभूदा ग्यान होना रोहानीड़ा ग्यान होना अधे आत्म ग्यान होना उस सत्गुरां दी बक्षिशनाण मिड़ता है एश लिए अपने आपन। एश कारजतों शटकारा पाया जाएगा फोकट करम का ना पूँ ता तुसी साच देलाड लगोंगे वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फते